रिखर साथ हां और यह बड़ी खबर है शेख हसीना भारत आ सकती है यह इस वक्त की बड़ी खबर एंग शेख हसीना के भारत आने की खबर आ रही है अगर तलाश में लैंड हुआ है हसीना का हेलिकॉप्टर ऐसा सूत्रों के हवाले से का जा रहा है जैसा मैं फिर पहले कह रही थी कि वह कहां जा रही है इसे लेकर अभी अपुष्ट खबरें यह कहा जा रहा है कि वह भारत आ सकती है भारत के साथ शेख हसीना के रिष्टे अच्छे रहे ह लेकिन अभी सूत्रों से खबर है कि शेख हसीना भारत आ रही है यानि कि शेख हसीना जो की इस्तीफा दी है और उसके बाद अब वो भारत आ सकती है अगर तला में उनका हलिकॉप्टर लांड हुआ है यह खबर आ रही है अगर तला में शेख हसीना का हलिकॉप्टर जो सफेद गोले में आप देख रहे हैं उशेक हसीना है पीम हाउस छोड़ते हुए गाड़ी में बैठते हुए और अब खबर यह आ रही है कि अगर तला में उनका हेलिकॉप्टर उनका चौपर लैंड कर चुका है यह इस वक्त की सबसे बड़ी खबर होगी और भारत सरकार का कोई स्टेटमेंट इस पर आता है कि उसका भी इंतजार किया जाएगा क्योंकि यह बहुत बड़ा एक तरह से इंटरनाशनल डेवलाप्मेंट है और भारत में अगर उनका हेलिकॉप्टर लैंड हुआ है जो खबर आ रही है तो यह बहुत बड़ा डेवलाप्मेंट है और इस पर भारत सरकार क्या कहती है उसका भी इंतजार करना होगा है और सरकों पर सैलाब इस वक्त दिखाई दे रहा है माना जा रहा है कि कुछ देर के बाद में सेना की तरफ से बड़ा एलान भी बांगलादेश में किया जा सकता है लेकिन जो अभी तक खबरे आ रही थी कि फिनलैंड की तरफ यह ये यरोप की तरफ बढ़ी है शेख हसी भारत ही पहुची है लेकिन जानकारी मिल रही है सूत्रों के अवाले से क्या गठला में हलिकॉप्टर लैंड हुआ है हलाकि कुछ देर के बात में इस बात की पुष्टी होगी तस्मीरे भी सामने आएंगी कि आकरकार शेख हसीना कहा पर गई क्या वाकई में भारत लैंड हुई है या फिर कहीं और सो रक्षिट ठिकाना उन्होंने ढूडा है लेकिन फिलाल जो चार तस्मीरे हैं इस वक्त आप यहां देख सकते हैं आगजनी आप किस तरीके से देखी जा रही है चार और हर तरफ हर सरकारी बिल्डिंग में लगभग आप देख सकते हैं कि इसी जो सहलाब है उस समय देखने को मिल रहा है पैतालिस मिनट में देश शोड़ने का आदेश शेख हसीना को दिया गया था और वो हालात यहां पड देखे गाए तस्वीरे आप देख रहे हैं कि जब उन्होंने बांगलादेश शोड़ा था लेकिन भारत से रिष्टे बांग हेलिकॉप्टर लेंड हुआ है तो अगर दिला में लेंड हुआ है हसीना का है हलिकॉप्टर बड़ी ख़वर आप बतारेसी के साथ दो तस्वीरे भी दिखा रहे हैं शेक हसीना की पहली वो तस्वीर देख लीजे जब उन्होंने बांगलादेश चोड़ा था प्लेम हाउ लिया है इसके पीछे की वज़टर के जो सवतंतरता संग्राम सेनानी थे 30 प्रतिशत का कोटा नौक्रियों में दिया जाता था रक्षर दिया जाता था जिससे लेकर के कोट ने कम भी किया जिस पर फैसला भी सुनाया लेकिन बाग जूद इसके हिंसा नहीं थमी और हिंसा म पूरे बांगलादेश में सेना का मोर्चा समाल लेना आप समझे यह बहुत बड़ा डेवलप्मेंट है शेख हसीना जो की बांगलादेश छोड़ चुकी है वहां से निकल चुकी है और सुत्रों से जो खबरे आ रही है वो ये भी कि वो भारत आई है लेकिन अभी इसका कन मिलिटरी कू है क्या सेना वहां पर सत्ता सभालेगी ये जो तस्वीरे आप इस वक देख रहे हैं प्रदर्शनकारी पूरी तरह से गण भवन में घुश चुके है जो की पी एम रेजिदेंस है जहां से शेख हसीना निकली है और अब इसके बाद सवाल ये है कि क्या एक मिल तरह से स्थिती सम्हाले के लिए वहां पर काबिज होगी और फिर किसी और सरकार को आने का मौका देगी ये सवाल बना हुआ है लेकिन अभी के लिए जो खबर आ रही है सेना ने पूरी तरह से मोर्चा सम्हाल लिया है लेकिन सेना के मोर्चा सम्हालने के बाद भी ये तस् तरह से समर्पण कर दिया है क्योंकि सेना प्रधान मंत्री को एक तरह से सुरक्षा ना देकर उन्हें वहां से निकलने की बात कहती है और उसके बाद यहां उपद्रवी जो की PM हाउस में स्टॉर्म कर चुके हैं उन पर किसी तरह का कोई चाबुक चलता अभी नजर नहीं आ और इसी के साथ एक और बड़ी ख़वर आपको बताते हैं जाब बांग्रादेश के PM हाउस में प्रधार्श्वन कारी घुज गए है भीन ने PM हाउस पर कबजा कर लिया पूरी तरीके से PM हाउस में प्रधार्श्वन कारियों की तोरफोर्ड भी देखी गई है तो प्रधा बांग्लादेश पर सेना ने पूरी तरीक साथिकार कर लिया है श्रीख हसीना के भारतारी की फ़वर भी एक तिक्ष्वन के हमारे से लेकिन ये बड़ी चांकारी जिस तरीके से ये तफ़ीरत सामने आ रहे हैं कि ब्रधार्श्वन कारियों ने घुस पैट कर दी है अंदर और ऐसे ही हालात पहले भी बने थे आपने देखा कि श्रीलंका में भी इसी तरीके से हालात बने और अब ये हमारे पडोसी देश बांग्लादेश में ये पूरी तरीके से वही पिक्चर याद दिलाती है जैसा कि श्रीलंका में हुआ था जा प्रधार्श्वन कारी गुज तस्वीरे आप देख सकते हैं जगे जगे उनके द्वारा तोर्फोर की जा रही है देश्व्यापी कर्फ्यू का एलान किया गया था लेकिन इसको दर्पिनार करके सडकों पर हजारों के संखें प्रदर्शनकारी उत्रे हुए तो इस वक्त जो खबर बांगलादेश से आ रही है उस पर पूरे इस वक्त दुनिया की नजरे होगी क्योंकि जो तस्वीर हमने आपको दिखाई और मुझेबुर रहमान का जो एक स्टाच्यू बनी हुई है उस पर उसको भी एक तरह से घेर लिया है प्रदर्शनकारियों न है वह तस्वीर भी आपको दिखा रहे हैं शेख हसीना जो की चौथी बार सत्ता पे तो आई लेकिन जिस तरह से प्रदर्शन की आग फैली और उसके बाद उन्हें वहां से देश छोड़कर निकलना पड़ा है यह इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है शेख हसीना इस वक्त कॉंफरेंस वहां की जो स्थिती है वहां पर इस वक्त क्या हालात है उसे लेकर एक प्रेस कॉंफरेंस की जा सकती है बांगलादेश के आर्मी चीफ जैसा मिनाक्षी बता रही थी प्रेस कॉंफरेंस करेंगे थोड़ी देर में और प्रेस कॉंफरेंस करेंगे थोड़ी दे जुड़ रहे हैं बिदुल तस्वीरे हम लगातार ब्रगलादेश की दिखा रहे हैं पिछले काई दिनों से मैंने जैसा कहा कि एडवाइजरी जारी की गई भारत सरकार द्वारा भी बहुत सारी के वहाँ पर अगर आप हैं तो विदेश मंत्राले के संपर्क में रहें क्यों बिल्कुल देखिए जो ख़बरे सामने निकल कर आ रहिक हैं वहाँ के मीडिया के हाँसे अख़ारों के आवाले से वो यही बता रही है कि शेख हसीना भारत आ सकती हैं यह दो तीन अख़बार और मीडिया चैनल दावा कर रहे हैं सुचरिता इसका सीधा मतलब यही है कि अ सर पढ़ सकता है बक्षी सर देखिए शेक हतीना भारत की बहुत घनिष्ट मित्र थी जब तक वो वहां गदी में थी उन्होंने बहुत भारत के इंट्रेस्ट को सपोर्ट किया है उनकी जो है सरकार खत्रे में थी अमरीकन उनको धंकियां दे रहे थे कि वो उनको हटवा देंगे वो इनसे भेस मांग रहे थे उन्होंने बिलकुल देने से मना कर दिया तो उनके खिलाफ औरकेस्ट्रेट की गई है ये स्टूडेंट्स मुमेंट जिसमें की जो मुक्ती लाज थे जिन्होंने बंगलादेश की आजादी के लिए पाकिस्तान से चंक करी थी वहां के रजाकर जो की कतलो करत में साथ दे रहे थे पाकिस्तान की फौज का और कोई वहाँ पे उन्होंने क्या कहते हैं थ्री मिलियन बंगलादेशी इसको जान से मार डाला था वन मिलियन बंगलादेशी ओरतें रेप हुई थी और दस मिलियन भारत में रिफ्यूजी धकेल दिये गए थे उस वक्त मुक्तिवाहिं लड़ी थी तो वो उनके बच्चों को रेजर्वेशन देना चाहती थी जिसको मुद्दा बनाकर उनकी सरकार को ओवर्थ्रो करने की ये बिल्कुल कोशिश है